सभी विद्यार्थियों को नमस्ते। विद्यार्थियों, इस वीडियो के अंतर्गत हम NIOS और राजस्थान स्टेट ओपन स्कूल कक्षा 10 और कक्षा 12 में जो डेटा एंट्री सब्जेक्ट है, इस विषय के हम महत्वपूर्ण प्रश्नों पर चर्चा करेंगे। पिछले वीडियो में हमने 10 महत्वपूर्ण प्रश्नों को हमने देखा था और उसके आंसर को हमने देखा था। अब इन वीडियो में भी हम अब उसके आगे के क्वेश्चन आंसर को देखेंगे ताकि आपके एग्जाम में अच्छे से तैयारी हो पाए और आपको अंदाज़ा हो पाए किस तरह का क्वेश्चन आंसर वहाँ पर पूछा जाता है। तो ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और जो भी कमेंट है आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो और वीडियो को लाइक ज़रूर करें। प्रश्न ग्यारह है, निम्न कथनों के लिए अपनी उत्तर पुस्तिका में सही गलत लिखिए। तो ए है, जब एक सेल एंट्री बहुत लंबी होती है तो आपको सेल में देखो ये डॉलर जैसे चिन्ह है वो जैसे चिन्ह दिखाई देते हैं तो ये वाक्य गलत है कि से, जब सेल एंट्री बहुत लंबी होती है तो ऐसा कोई चिन्ह इसमें दिखाई नहीं देता क्योंकि बहुत सारे उसमें कॉलम और जो है एक्सेल सीट में बहुत सारे कॉलम और रो होती है। प्रश्न बी है, control plus F find command के लिए कीबोर्ड शॉर्टकट है तो ये वाक्य सही है कि कंट्रोल प्लस जब हम एफ जब दबाते हैं तो हम किसी भी जो फाइल को हम जो है देख सकते हैं। प्रश्न सी है, स्पीकर एक इनपुट डिवाइस है तो ये वाक्य गलत है क्योंकि स्पीकर आउटपुट डिवाइस है। डी है, लेजर प्रिंट सबसे कम आवाज़ करने वाले प्रिंटर है तो ये वाक्य सही है क्योंकि लेजर प्रिंट में कोई तरह की आवाज़ बहुत ही कम होती है, पता नहीं चलता है। प्रश्न ई है, my recent document my recent document current use user द्वारा हाल में इस्तेमाल किए गए डॉक्यूमेंट्स की लिस्ट दिखाई दिखाता है तो ये वाक्य गलत है। एफ है, फाइलों की पूरी जानकारी जैसे नाम, टाइप और साइज को माई फाइल द्वारा देखा जा सकता है तो वाक्य गलत है। प्रश्न बारह है, निम्नलिखित कथनों निम्न कथनों के लिए अपनी उत्तर पुस्तिका में सही गलत लिखिए। ए है, डिफ़ॉल्ट द्वारा वर्ड में टेक्स्ट राइट अलाइन होता है तो वाक्य गलत है। बी है, फ्लैट बेड और ड्रम ये दोनों प्रिंटर के प्रकार है तो वाक्य गलत है क्योंकि ये प्लॉटर के प्रकार है। सी है, विंडोज में फाइल मैनेजमेंट टास्क बार के द्वारा किया जाता है तो वाक्य गलत है। डी है, माई डॉक्यूमेंट्स में करंट यूजर द्वारा इस्तेमाल किए गए डॉक्यूमेंट्स की लिस्ट होती है तो वाक्य गलत है। ई है, स्लाइड तैयार करते समय आपको अपना संदेश देने के लिए छोटे वाक्य एवं वाक्यांशों का प्रयोग करना चाहिए तो ये वाक्य सही है कि जब हम स्लाइड तैयार करते हैं तो संदेश देने के लिए स्लाइड के अंदर हम छोटे छोटे वाक्यांशों का प्रयोग करते हैं। एफ है, वर्ड डॉक्यूमेंट्स में टेक्स्ट टाइप करते समय आपको प्रत्येक लाइन के अंत में एंटर की दबाने की जरूरत नहीं होती है तो ये वाक्य सही है। प्रश्न संख्या तेरह है, निम्न कथनों के लिए अपनी उत्तर पुस्तिका में सही गलत लिखिए। तो ए है, सी एक ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्राम प्रोग्रामिंग भाषा है तो ये वाक्य गलत है क्योंकि ये सी नहीं होता, होता है सी प्लस प्लस। ये एक प्रोग्राम जो ओरिएंटेड ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग की भाषा होती है। बी है, दोनों साधारण दृश्य और रूपरेखा में हम देख सकते हैं वर्तमान स्लाइड, स्लाइड रूपरेखा और नोट्स, तो ये वाक्य गलत है। सी है तुम एक शब्द को हटाने के लिए कस्टम शब्दकोश का प्रयोग नहीं कर सकते, तो ये वाक्य सही है। डी है फ्रंट आकार अंक में मापा जाता है, तो ये वाक्य सही है। ई है विंडोज नए सॉफ्टवेयर स्थापित करने के लिए एक त्वरित और आसान तरीका प्रदान करता है, तो ये वाक्य भी सही है। एफ है डॉट मैट्रिक प्रिंट की प्रिंटर की गति प्रति सेकंड अक्षरों में मापी जाती है, तो ये वाक्य सही है। क्वेश्चन संख्या, प्रश्न संख्या चौदह है, निम्न कथनों के लिए अपने उत्तर पुस्तिका में सही गलत लिखिए। ए है मशीन लैंग्वेज के प्रोग्राम्स बाइनरी नंबर्स में लिखे जाते हैं, तो ये वाक्य सही है। बी है सी, सी हाइपर और डी और डी टाइप्स हार्ड डिस्क ड्राइव का हिस्सा नहीं होते, तो ये वाक्य गलत है। सी है जब भी कोई प्रोग्राम रन होता है तब प्रोग्राम का एक आइकन टास्क बार में दिखाई देता है, तो ये वाक्य सही है। जब भी कोई प्रोग्राम चलाते हैं तो ऊपर ही ऊपर एक टास्क बार होती है, उसके अंदर कौन सा प्रोग्राम अभी कंप्यूटर में चल रहा है, आपने कौन सी फाइल खोल रखी है, उसका नाम वगैरह दिखाई देता है। टास्क बार के नीचे ही रिबन होता है कि डी है स्प्रेडशीट प्रोग्राम में फार्मूला बार रिसाइजेबल नहीं होता, जिसका अर्थ है कि इसमें लंबे फार्मूलाज को रखना असंभव है, तो ये वाक्य गलत है। ई है कंप्यूटर में किसी भी सॉफ्टवेयर जैसे वर्ड प्रोसेसिंग प्रोग्राम को इंस्टॉल करने के लिए आप कंट्रोल पैनल ऑप्शन की मदद लेते हैं, तो ये वाक्य गलत है। स्लाइड शो को ख़त्म करने के लिए कीबोर्ड एवं कीबोर्ड पर एंड की दबाइए, तो ये वाक्य गलत है। प्रश्न पंद्रह है, एक वर्ड डॉक्यूमेंट में निम्न कार्य को करने के लिए किन कुंजी संयोजन का प्रयोग होता है? तो इसका उत्तर है जैसे कि टेक्स्ट को बोल्ड करना, तो हम इसको कंट्रोल बी कर सकते हैं। ये हम शॉर्टकट की अपना सकते हैं कि हमें टेक्स्ट को बोल्ड करना है, थोड़ा गहरा दिखाना है, तो हम कंट्रोल दबा के फिर उसके साथ में बी को दबा सकते हैं। पूरे टेक्स्ट को कैप्स यानी ऑल कैप्स करना, इसके लिए कंट्रोल ए कर सकते हैं। एक शब्द को रिप्लेस करना, इसमें कंट्रोल एच कर सकते हैं, ये शॉर्टकट की है। अगला है एक नई फाइल बनाना, तो कंट्रोल एन यानी न्यू फाइल के लिए कंट्रोल एन होता है। प्रश्न संख्या सोलह, एक वर्ड डॉक्यूमेंट्स में निम्न कार्य को करने के लिए किन कुंजी संयोजन का प्रयोग करते हैं? तो शॉर्टकट कुंजी क्या अपनाते हैं, जैसे कि फाइल को खोलना तो कंट्रोल ओ, ओ एन ओपन, तो कंट्रोल वाले जो बटन को दबा के कीबोर्ड पर हम फिर ओ को दबाएंगे। अगला है डॉक्यूमेंट्स को प्रिंट प्रीव्यू करना, ये कंट्रोल प्लस एफ बारह, sorry F two, control plus F two. अगला है स्पेलिंग और ग्रामर की शुरुआत करना, तो एफ सेवन। टेक्स्ट को सेंटर अलाइन करना तो कंट्रोल प्लस ई द्वारा हम कर सकते हैं। प्रश्न सत्रह है, एक वर्ड डॉक्यूमेंट्स में निम्न कार्य को करने के लिए किन कुंजी संयोजनों का प्रयोग करते हैं? पहला है लाइन की शुरुआत में, तो लाइन की शुरुआत में होम होते हैं, ठीक है। लाइन के अंत में तो एंड का प्रयोग करते हैं।
इन कुंजी को हम दबाते हैं। डॉक्यूमेंट्स में सबसे ऊपर तो कंट्रोल प्लस होम करते हैं, डॉक्यूमेंट्स में सबसे नीचे तो कंट्रोल प्लस एंड करते हैं। फिर है गो टू ऑप्शन का इस्तेमाल करने के लिए हम कंट्रोल प्लस जी को इस्तेमाल करते हैं। प्रश्न अठारह है, एक वर्ड डॉक्यूमेंट्स में टेक्स्ट पहले से सिलेक्ट है, निम्न शॉर्टकट की की का उपयोग करने के क्या बदलाव होगा, लिखिए। तो मान लो डॉक्यूमेंट्स के अंदर पहले से टेक्स्ट सिलेक्ट किया हुआ है, अगर हम इस तरह के कीवर्ड का मतलब शॉर्टकट की का इस्तेमाल करते हैं तो उसमें क्या-क्या बदलाव होंगे। जैसे हमने अगर हमने अगर जो है एफ सेवन हमने दबाया तो क्या होता है कि इसमें स्पेलिंग एवं ग्रामर चेकिंग का ऑप्शन इसमें दिया गया होता है। Control plus shift plus A अगर हम दबाते हैं तो सभी बड़े अक्षरों के लिए होते हैं कि सारे अक्षर जो भी हमने लिखे वो सभी बड़े अक्षर में हो जाएंगे। अगला है तीसरा, कंट्रोल प्लस बी दबाने से हम देखते हैं कि टेक्स्ट को बोल्ड करने के लिए होते हैं, जो भी अक्षर लिखे हैं वो बोल्ड में हो जाएंगे। अगर पांचवा चौथा है control plus shift plus D दबाते हैं तो दो अंडरलाइन के लिए होता है कि उसमें नीचे दो अंडरलाइन आ जाएगी। अगला प्रश्न है उन्नीसवां, निम्न कार्यों के लिए आप किन कीबोर्ड शॉर्टकट्स अथवा स्पेशल कीज का प्रयोग करेंगे उन्हें लिखिए। तो देखो शॉर्टकट्स जो स्पेशल ये जो शॉर्टकट्स कीज होती है इसके संबंधित क्वेश्चन आपके आते हैं, मिलान वाला भी आता है, साथ में कई बार क्वेश्चन के अंदर भी ये पूछा जाता है। एक प्रेजेंटेशन को खोलने के लिए हम क्या करते हैं, कंट्रोल प्लस ओ का इस्तेमाल करते हैं प्रेजेंटेशन को हम खोलने के लिए। दूसरा है एक प्रेजेंटेशन को सेव करने के लिए हम कंट्रोल प्लस एस का इस्तेमाल करते, करते हैं। तो कंट्रोल प्लस एस का इस्तेमाल हम सभी जगह करते हैं, किसी भी फाइल को हमें सेव करना हो तो कंट्रोल प्लस एस किया जाता है। एक स्लाइड शो को प्रारंभ करने के लिए हम एफ फाइव का इस्तेमाल करते हैं। एक स्लाइड शो को ख़त्म करना होता है तो हम ई एस सी का प्रयोग करते हैं। ई एस सी का बटन होता है कि जो की होती है अपने कीबोर्ड पर, तो उसका इस्तेमाल करते हैं। प्रश्न बीस है, निम्न कार्यों के लिए आप किन कीबोर्ड शॉर्टकट्स अथवा स्पेशल कीज का प्रयोग करेंगे उन्हें लिखिए। जैसे अंडू, अंडू करने के लिए हम कंट्रोल प्लस जेड करते हैं, पेस्ट करने के लिए कंट्रोल प्लस वी करते हैं, सिलेक्ट ऑल करने के लिए कंट्रोल प्लस ए करते हैं। देखो यहाँ से तो सिलेक्ट ऑल, ऑल यानी ए, तो कंट्रोल प्लस ए, और लेफ्ट जस्टिफाइड के लिए हम कंट्रोल प्लस एल करते हैं और राइट के लिए हम कंट्रोल प्लस आर करते हैं। तो इस तरह से आप इसको याद रख सकते हो। प्रश्न इक्कीस है, निम्न कार्यों के लिए आप किन कीबोर्ड शॉर्टकट्स अथवा स्पेशल की का प्रयोग करेंगे उन्हें लिखिए। जैसे कि आपको सेव एज ऑप्शन का प्रयोग करना है तो आप एफ बारह का प्रयोग करेंगे, है ना। फिर आप जैसे कि पेन स्ट्राइक एरेज करने के लिए हम, हम एरेज का प्रयोग कर सकते हैं। फिर है प्रीवियस स्लाइड के लिए हम अप एरो कुंजी का इस्तेमाल करेंगे। शब्द बदलने के लिए कंट्रोल प्लस एच का इस्तेमाल करेंगे। तो ये थे आपके आगे के क्वेश्चन। तो आप इसको बार बार पढ़िएगा ताकि आपको याद हो जाए, और याद तो करना पड़ेगा। ये जो भी शॉर्टकट्स कीजिए वो आपके कंप्यूटर में भी काम आएगी जब आप कभी कंप्यूटर चलाओगे, ठीक है। तो ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती है, मिलती रहे। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।